हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Vivek education. Vivek education में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एकेटी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो आज के डेट में न्यूज़ आया हुआ है उसके बारे में। दोस्तों, ये न्यूज़ क्या है आइए देखते हैं। सत्र 2020-21 के अंतिम वर्ष के सम सेमेस्टर के रेगुलर तथा कैरी ओवर परीक्षाओं का रिवाइज्ड एवं फाइनल परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में, यानी कि जो भी लास्ट ईयर के इवन सेमेस्टर के रेगुलर या फिर कैरी ओवर स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये न्यूज़ है जो कि रिवाइज्ड एवं फाइनल परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में है। तो दोस्तों आइए चलते हैं आगे। आगे हमारा लिखा हुआ है 2020-21 के सम सेमेस्टर अंतिम वर्ष के छात्र या छात्राओं के रेगुलर तथा कैरी ओवर की ऑनलाइन परीक्षा हेतु टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया था। उक्त के क्रम में छात्र या छात्राओं तथा संस्थाओं के अनुरोध पर रिवाइज्ड एवं फाइनल परीक्षा कार्यक्रम ब्रांच वाइज संलग्न कर जारी कर, किया जा रहा है। यह भी अवगत कराना है कि नॉन फाइनल ईयर के छात्र या छात्राओं का टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम शीघ्र ही जारी किया जाएगा, यानी कि जो भी नॉन फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनका भी परीक्षा कार्यक्रम यानी कि timetable या शेड्यूल जो भी होगा वो जल्द ही जारी किया जाएगा और जैसे ही जारी किया जाएगा हमारे यूट्यूब पे आपको तुरंत मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो आइए चलते हैं आगे, क्या इसमें जो भी date sheet है उसके बारे में। और दोस्तों एक चीज़ बता दूं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से इसको डाउनलोड करके खुद देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि सारा चीज़ इसमें बताना, जो भी ब्रांच वाइज timetable है उसको सारा डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो मेन पॉइंट है मैं उसको बता दे रहा हूँ, जो आपके जानने के लिए है, जो भी है, ठीक है, आपके नॉलेज के लिए जो भी इंपॉर्टेंट है मैं उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। आइए चलते हैं आगे। जैसा कि दोस्तों ये आपका date sheet है, ठीक है, ये आपका date sheet या फिर एग्जामिनेशन शेड्यूल है फाइनल सेमेस्टर के लिए session 2021 for BTech, BHMCT एवं B pharma, BFA, BFAD eighth semester, MBA fourth semester, B architecture, M A M tenth semester of regular and C O P यानी कि carry over of pass out candidates, ठीक है, उनके लिए ये date sheet है। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। दोस्तों इसमें जो ध्यान देने वाली ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जो आपका यहाँ आपको दिख रहा होगा लॉग इन रिपोर्टिंग टाइम, तो दोस्तों आपका लॉग इन रिपोर्टिंग टाइम जो है वो तीन बजे है, ठीक है, शाम को तीन बजे, ठीक है। आपको तीन बजे जो है अपने डेस्कटॉप पे या फिर मोबाइल को लेके बैठ जाना है और तीन बजे आप लॉगिन कर सकते हैं। तीन बजे आपको लॉगिन कर लेना है, बाकी जो भी प्रक्रियाएं रहेंगी ऑनलाइन होती रहेंगी और आधे घंटे पहले आपसे लॉगिन कराया जा रहा है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा तीन बजे आप लोग किसी भी हाल में लॉगिन कर जाइएगा। उसका जो एग्ज़ाम की टाइमिंग है दोस्तों वो साढ़े तीन से पाँच बजे तक है, ठीक है। एग्ज़ाम का जो टाइमिंग है दोस्तों वो साढ़े तीन से पाँच बजे यानी कि डेढ़ घंटे का टाइमिंग है और आपको तीन बजे रिपोर्टिंग कर देना है, ठीक है। तीन बजे आपको रिपोर्टिंग करना है, डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम होगा, साढ़े तीन से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और पाँच बजे एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आइए आगे एक बात और ध्यान देने वाली बात है, उसको हम बात करते हैं।
दोस्तों यहाँ नीचे देखिए आपको दिख रहा है the set in some papers means there are going to be multiple papers for the same code having large number of students, ठीक है। Hence each students is required to check the date time of his या her paper in the admit card. मतलब अगर अधिक एक पेपर के ज़्यादा स्टूडेंट हो जाएंगे तो उनका जो है कई तरह का पेपर बनाया जाएगा, ठीक है। तो आप जो है अपने एडमिट कार्ड पे अपना date sheet ज़रूर देख लेंगे। आप अपने एडमिट कार्ड पे अपना डेट और जो है टाइम और एग्ज़ाम का यानी कि जो भी सब्जेक्ट्स है उसका पेपर कोड यानी कि सब्जेक्ट कोड जिसको बोलते हैं वो आप लोग अपने एडमिट कार्ड पे देख लेंगे। उसी के हिसाब से आप एग्जामिनेशन में जाएंगे और रिपोर्टिंग करेंगे तीन बजे, ठीक है। तीन बजे आपको शाम को तीन बजे रिपोर्टिंग करना है, साढ़े तीन से पाँच बजे तक आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना ज़रूर मत भूलिएगा। और आप आज के लिए बस इतना ही, बाकी हम लोग आगे देखेंगे, जो भी न्यूज़ रहेगा वो आपको अपडेट किया जाएगा। Thank you, धन्यवाद।